दोस्तो पाच मिनिट में बस चार चीजों से सिर्फ 40 रूपे में बनाया है बिलकुल ही सॉफ्ट और मुँ में घुल जाने वाले स्वाधिस्ट कोकनेट लड़ो अगर आपको और ऐसी मज़िदा रेसिपीस देखनी हो तो प्लीज निचे सिस्क्राइब बटन दबा दीजिए तो स्वागत है आपका शेफिंग विट एके में यहां मैंने आधा फ्रेश नारियल लिया है और उसे ग्रेटर के सबसे छोटे हिस्से से ग्रेट कर लिया है यहां आप फ्रेश नारियल की जगापर डेसिकेटिट कोकनेट का भी यूज कर सकते हो लेकिन फ्रेश नारियल का एक अलग ही स्वाद और मजा है तो यहां मैंने आधा नारियल इसे ग्रेट कर लिया है यहां एक कड़ाई ली है मैंने और इसमें दो बड़ी चमर्ज घी डाल दिया है आप यहां पर कड़ाई की जगा पर कोई पैन का भी यूज़ कर सकते हो घी के गरम होते ही घिसा हुआ नारियल डाल देगे अभी इसे हमें बहुत ही अच्छी तरह से भूनना है मीडियम फ्लेम पर यहां हमें इस नारियल को तब तक भूनना है जब तक नारियल सूप नहीं जाता और हलका ब्राउन कलर का नहीं हो जाता जब नारियल ऐसे दिखे तो इसमें आधा कप चीनी डाल देगे इसे अच्छी से पकाएगे जब तक चीनी पिघल नहीं जाती और इस स्टेज पर एक कप मिल्क पाउडर डाल देगे गैस का फ्लेम तुरंद बंद कर देगे और इसे अच्छी तरह से मिलाएगे इसे गर्मी में मिल्क पाउडर अपने आप अच्छी से घुल जाएगा और नारियल के साथ मिल जाएगा इसे एक प्लेट में निकाल लेगे थोड़ा हलका सा थंडा होने देगे इतना कि हम इसके लड़ू बना सके इसे अच्छी से स्मैश करके मिलाएगे ये ऐसे एक डो जैसा बन जाएगा अब ये थोड़ा मिक्षर लेकर ऐसे गोल करके रखेगे और यहां मैंने एक कब जितना और फ्रेश नारियल लिया है यहां मिक्षर के एक पीस को उठाएगे इसे अच्छी से गोल करके लड़ू का शेप देगे और इसे यह फ्रेश नारियल में कोट कर लेगे नारियल को अच्छी से लड़ू के उपर ऐसे दबाएगे और लीजे ये आपका बिलकुल स्वादिश्ट कोकोनेट लड़ू तयार है ठीक ऐसे ही सारे लड़ू को शेप और कोट कर देगे और बस बहुत ही आसानी से सिफ पाच मिनिट में आपका लड़ू बनकर तयार है तो बनाएए इससे और मज़ा लीजे अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक कीजे नीचे कमेंट कीजे शेर कीजे अपने दोस्तों के साथ और सस्क्राइब कीजे आपके अपने चैनल शेफिंग वितेके को